नमस्कार मैं इंजिनेर दीपक कुमर आपका स्वागत करता है मेरे चैनल में दोस्तों आज को में टोपिक है वह आपका है करेंगे उसमें क्या इफेक्ट पर सकता है उसके बारे में आपको बताएंगे और यह चीज आपका आयस कोड जो है 7861 पार्ट 2 में दियावा आप उसको भी रिफर कर सकते जिससे क्या हो है कि आपका वहां पे आप देखने से आपका सारा कॉंसेप्ट क्लियर हो जाएगा ठीक दोस्तों दोस्तों जैसे कि आपको याद होगा कि कि इससे पहले में एक विडियो बनाया था कि होट होट वेदर में जो है कंकीट में क्या एफ्रेक्ट पड़ता है अगर वह वीडियो भी तक आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो का जो है लिंक जो है मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दोंगा उसको भी देख लेंगे तो उसमें जो है आपका जो भी डॉट है वो क्लियर हो जाएगा और एक और चीज आज जो हम कॉल्ड वेदर की बढ़न में जो है क्या एक आट परका देखिया देखियर दोटक्षान ओप कंुरीट इन कोल्ड बयदर in to do special and peculiar problem which associate with setting and harding of cement concrete setting on army of cement concrete and she mar the damage may occur if concrete which is still in plastic state okay safe ourselves it is exposed to law temperature thus causing ice lens is exposed to law temperature thus causing ice lens to form and expansion to occur विदिन दा पोर स्ट्रेक्टर ओगे फ्रेंड हैंस इती एसेंशल तो किप दर टेंपरेचर अब दा कंकृट एबब एब मिनिम्मम वेल्यू बिफोर इज प्लेस इन दा फॉम वाल मनले कि इसका जो है फोर्म अप्लेस करने पहले जो इसको जो है यह वाल मिनिम्मम वेल्यू आपका जो है इसेंशल टू रखना परेगा टीड़स्टो संटर अब देख ग्रशस घ्रश्टों सब्सक्रिंग अब दरह स्ट्प्र वेख यह सथर्तव जो खोई सब्सक्रिंट् स्ट्रें आइब आग टिरोस्टर्थ help of proper insulation method before the protection is removed before the prostitution is removed during period of low ambient temperature a special technique are to be adopted to cure the concrete a special technique concrete while it is in the formwork or after it remove okay friend next any concreting operation done at a temperature below five degrees centigrade is termed as cold weather concreting cold weather concreting करते हैं तोस्तों बताते हैं अगर temperature जो है पांच डिग्री या पांच डिग्री से नीचे हो उससे क्या effect पर सकता है उसको वन वाइं बता रहें देश्टों पाहला है डिले सेटिंग वह कंकेट को सेटिंग में जाए उसका डिले हो जाए जैसे जो आपका जो है 24 घंटा के अंदर जो आपका जो डिले हो जाना चीए वह आपका सब्सक्राइब जादा भी लग सकता है ठीक जोस्तों देखें वाइं देंप्रेचर इस फॉलन तो अबाट फाइव दिग्री सेंटिरेट और बिलो देवलोप्मेंट अब स्ट्रेंथ आफ कंक्रीट इज डिटार्डेड कंपेर विद डेवलोप्मेंट अट नॉर्मल टेंप्रेचर जो नॉर्मल टेंप्रेचर सब्सक्राइब को जो है डिफेंट रहेगा यह आपका स्टेंद उसका दस टाइम प्रिएड फोर्न रिमोबल आप फॉर्म वर्ग है तो भी इंक्रीज इस कारण से जो है अगर सेटिंग अगर लेट से होगा तो उसका जो हमको जो है फॉर्म वर्ग का जो है रिमोबल का जो है टाइम प्रेड भी बढ़ाना परेगा ठीक दोस्तों नेस्ट आपका है फ्रीजिंग अफ कंक्रीट एट अर्लिए स्टेज देग बिफोर स्टन प्री हार्ड निंग प्रियाड अगर फ्रेंड कंक्रीट में सफर एडिप्रेवल लॉस इन इस प्रोपर्टीज तो एन एक्स्टेंट डैट कंप्रेड कंप्रेशिव एस्टेंथ में गेट कि अगर फ्रीजिंग में अपका उसको ड्राइब होने में समय लाएगा तब जितना कंक्रीट का देश्टेंज मिलना चीए उससे जो आप फिप्टी पर्सेंट जो है रिडूस हो जाएगा ठील दोस्तों इस्ट्रेसे ड्यू टू टेंप्रेचर डिफ्रेंशियर कि अत्क हां तरस जो ड्राइब है लाग्ज त्रेंप्रेच्छे जो लूज्ए डिफिर इंग्रीशा डिफ्रेंच्ट बिच्यू रिवें संथड गर्डेइगयर त्वकि Bennett में पर्मोट ग्रिंग हैं क्रैक कि अम् empowered भी हैं गर्सक्ति इससें general experience that large temperature differential with the concrete member may promote cracking and have a harmful effect on the durability such different cells are likely to occur in cold weather at the time of removal of foam insulation okay friend, next next I am Ruka 4th, repeated freezing and thawing of concrete if concrete is exposed to repeated freezing and thawing effect thawing after final set and during the hardening period, the final quality of the concrete may also be impaired damage okay so this is 5 degrees if temperature will be this cold mayna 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 और यह जानकारी अपने तक सीमित मत रखिए यह जानकार अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देजिए और खास करके हमारे चैनल वाइक को सब्सक्राइब कर देजिए देखिए अभी तक वह लाल एक दम है और जैसे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे ना उसके बगल मे